Hello friends, welcome back to our BHU Pathshala. BHU Pathshala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं शिबू तिवारी एक बार फिर से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गाइस, जो बच्चे हमारे जूनियर्स हैं, यानी कि सिक्स, 9th एंड 11th के स्टूडेंट्स हैं, उनकी फ़ाइनल मेरिट लिस्ट आ चुकी है CHS वालों की। तो प्लीज़ बच्चे आप लोग ध्यान दीजिए, और जिनकी लॉटरी वाली थी रैंक और जिनकी मेरिट वाली थी, है ना, तो वो बच्चे यहाँ पे ध्यान देंगे। आज की जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने जा रही है वो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने जा रही है, तो बहुत ध्यान से देखिएगा और अपनी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जिनके पास ये इन्फॉर्मेशन अभी तक नहीं गई है, है ना। तो वैसे मैं बता दे रही हूँ, देखिए बात करी जाए क्लास सिक्स की, ओके, तो देखिए आप लोगों की डेट ऑफ काउंसलिंग सत्रह को होने जा रही है, सत्रह अक्टूबर को क्लास सिक्स वालों की, ध्यान से सुनिएगा जो कह रहे हैं। उसके बाद 9th वालों की बारह अक्टूबर को होने जा रही है। उसके बाद इलेवेंथ मैथ वालों की सात अक्टूबर को होने जा रही है। इलेवेंथ बायोलॉजी वालों की आठ को होने जा रही है, और जो इलेवेंथ आर्ट्स एंड कॉमर्स के बच्चे हैं उनकी नौ अक्टूबर को होने जा रही है। तो पहले तो ये डेट आप लोगों की काउंसलिंग की क्या हो गई, पूरी तरीके से कंफर्म होगी। बात करी जाए अब कैटेगरी की बात कीजिएगा कि किस कैटेगरी की किस रैंक तक गई है। ओके, तो जो सिक्स क्लास वाले बच्चे हैं उनकी क्या है कि उनकी लॉटरी रैंक गई थी, तो उनकी जो अनरिजर्व्ड यानी कि जो जनरल वाले बच्चे क्लास सिक्स के, उनकी गई है एक से लेके अट्ठाईस तक, है ना। उसके बाद क्लियर कीजिए अपना, जनरल की कहाँ तक गई है, एक से अट्ठाईस तक। एससी कैटेगरी कितनी गई है, एक से आठ तक। एसटी कितनी गई है, एक से सात तक। ओबीसी कितनी गई है, एक से इक्कीस तक। पीएच वाले बच्चों की एक से तीन तक। BHU एम्प्लॉयड वार्ड के जो बच्चे हैं, ये क्या बोलते हैं, जनरल वाले हो, एससी वाले हो, एसटी वाले हो, या फिर ओबीसी हो, या फिर पीसी हो, ऑल कैंडिडेट, है ना। उसके बाद आप लोग ध्यान से दीजिएगा कि ये जो रैंक है ये लॉटरी रैंक है, और जो लॉटरी रैंक आई थी वो आप लोगों को BHU ऑनलाइन के पोर्टल पे मिली होगी, वो आप लोग देख भी चुके होंगे। तो जिनको पता है कि उनका रैंक एक से अट्ठाईस के बीच में आता है तो वो सत्रह अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए पहुंच जाएंगे। ओके, चलिए बात करते हैं क्लास 9th वालों की। ये तो सिक्स की थी, सत्रह अक्टूबर को जाना है। क्लास 9th की क्या ये फर्स्ट लिस्ट है, ध्यान दीजिएगा, उनको बारह अक्टूबर को जाना है। और उनकी क्या है रैंक, जनरल वालों की एक से तैंतालीस है, एस टी एस सी वालों की एक से चौदह, एस टी वालों की एक से पाँच, ओ बी सी वालों की एक से तीस, उसके बाद से पी एच वालों की एक से दो, और BHU के जो एम्प्लॉयड वार्ड के जितने भी कैटेगरी के बच्चे हैं उनका ऑल कैंडिडेट। ओके, उसी तरह बात करिए इलेवेंथ मैथ की, तो उनको सात अक्टूबर को जाना है और उनका जो मेरिट लिस्ट निकला हुआ था वो हाल ही में निकला है और उसकी हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। ये जो है ये फर्स्ट लिस्ट है, तो उनका क्या है, इनका मेरिट लिस्ट जिनका 99.67 है, ठीक है, जो कि पहला रैंक था, मेरिट में पहला रैंक था, ये परसेंटेज है, वहाँ से लेके 97.200 तक के बच्चे, इसके अंडर में जिनका जिनका नाम आया था वो बच्चे सात अक्टूबर को काउंसलिंग के लिए वहाँ पहुँच जाएंगे। अभी मैं वेन्यू भी बता दूंगी, क्या क्या आपको लेकर जाना है सब बता दूंगी। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा गाइस, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बात करते हैं ये तो जनरल वालों की थी, ओके। एससी वालों की कितने पे निकली है, 97.6 से लेके 92.667 तक। अब आप लोग मेरिट लिस्ट देख लीजिए कि आपका जो है उस बीच में अगर मार्क्स है तो आप लोग ज़रूर जाइएगा। अगर आप और प्लीज़ इसे इतने बच्चों तक शेयर कीजिए कि अगर उनका नाम है, अगर उनका इतना परसेंट है तो उनके एडमिशन ना रुक पाए, है ना। उसके बाद ओबीसी वाले बच्चे देंगे ध्यान, 95 से लेके 92 तक उनका परसेंटेज गया हुआ है। पीसी वाले बच्चे ध्यान देंगे, देखिए यहाँ पे पीसी वाले बच्चे हैं, उनका है 93.55500 से लेके 92.5 तक। उसके बाद BHU एम्प्लॉयड वार्ड के जनरल कैटेगरी के हैं 95.667 से लेके कहाँ तक गया है, 75 तक। उसके बाद BHU एससी वाले 72 वाले जितना 72% आया है। उसके बाद ओबीसी वाले 86 पॉइंट से लेके 76 पॉइंट तक। तो अगर आपका इस बीच में परसेंट आया है तो आप अपनी काउंसलिंग मत छोड़िएगा, आप लोग 7 अक्टूबर को पहुंच जाइएगा। उसी तरह बायोलॉजी के बच्चों का है, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए 99 से कितना गया है, 97 तक है। उसी तरह एसटी ओबीसी अपना अपना देख लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। और ये है लास्ट में आर्ट्स वालों का, है ना, आर्ट्स और कॉमर्स वालों का है, 9 अक्टूबर को होने जा रहा है। इनका 98% से लेके 95 के अंडर में, मतलब इसके बीच में है या फिर इतना है, तो आप लोग अपनी काउंसलिंग में ज़रूर जाइएगा। उसी तरह ये जनरल कैटेगरी का है, ये एससी है, ये एसटी है, उसके बाद ओबीसी है और पीएच वालों का 89.2% तक गया है। और ये ऑल कैंडिडेट BHU वार्ड वाले का है, तो BHU के जो वार्ड के एम्प्लॉयर वार्ड के बच्चे हैं वो पहुंच जाइएगा। तो आप अपनी काउंसलिंग को मत रोकिएगा। चलिए आगे जानकारी क्या है आप लोगों के लिए, ये जो है ध्यान देंगे ये बच्चे, ये एससीटी है और यहाँ पे क्या है, ये सेंट्रल गर्ल्स स्कूल के लिए है। गर्ल्स स्कूल वाले बच्चे देखिएगा, ये आपकी रैंक है और ये जो है ये जनरल की है, ओबीसी की है, एससी, एसटी, पीसी, BHU के जनरल, ओबीसी और एससी इसी तरह दिया हुआ। मेन लिस्ट निकला है, वेटिंग लिस्ट गई है। तो मेन लिस्ट कितनी गई है आप लोगों की, क्लास 6 की, यानी कि 17 अक्टूबर को आप लोग को जाना है 1 से 22, और 9th की कितनी गई है 1 से 7। उसी तरह आप लोगों की ओबीसी की 1 से 20 और इन लोगों की 9th की 1 से 4। तो प्लीज़ गाइज ध्यान से देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। ये तो हो गई किसकी, 6 और 9th की गर्ल्स स्कूल के लिए, जो कि BHU कामाक्षा वाराणसी में है। उसके बाद बात करी जाए, देखिए इंपॉर्टेंट नोटिस जो आप लोगों के लिए है, आपकी टाइमिंग क्या रहेगी 6 और 9th की, 8 बजे से लेके 12 बजे तक। वेन्यू क्या रहेगा, central Hindu girls school Kamaksha Varanasi. देखिए वेन्यू चेक कीजिएगा आप लोग। उसके बाद, उसके बाद क्या है, उसके बाद फ़ी आप लोगों को कितनी लगेगी, 6 और 9th की 4500 यानी 4500। उसके बाद देखिए एससीटी वाले अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म और पासपोर्ट साइज की 3 रंगीन फ़ोटो ले लीजिएगा।
देखिए सिक्स वाले बच्चे फिफ्थ का रिजल्ट ले लीजिएगा और 9th वाले बच्चे एट का ले लीजिएगा, उसकी ओरिजिनल कॉपी और फोटो कॉपी ज़रूर ले लीजिएगा। उसके बाद डीओबी यानी कि डेट सेट डीओबी ले लीजिएगा, अपना सर्टिफिकेट, जन्मतिथि प्रमाण पत्र। उसके बाद ओबीसी जो बच्चे आते हैं या फिर एससी एसटी या फिर दिव्यांग आते हैं, वो अलग अपनी कैटेगरी वाइज जो उनकी सर्टिफिकेट होती है वो अपना ले लीजिएगा ओरिजिनल और उसकी फोटो कॉपी, कुछ भी चूक मत कीजिएगा। उसके बाद BHU एम्प्लॉय वाले क्या लेंगे, एस टी सी उनकी एल टी सी आती है वो ले लीजिएगा। उसके बाद अपना आधार कार्ड ले लीजिएगा, सबकी कॉपी और ओरिजिनल। उसके बाद अपनी फ़ी आपको वहीं देनी होगी, अन्यथा आपका क्या होगा, एडमिशन नहीं हो पाएगा, उसी टाइम आपको फ़ी देनी होगी। उसके बाद क्या है, आपको एक सप्ताह के अंदर टीसी भी देनी है, है ना, टीसी भी देनी है। उसके बाद काउंसलिंग के टाइम पे जाइएगा, एक दिन बाद मत जाइएगा, जिस दिन काउंसलिंग बुलाई गई है उसी दिन जाइएगा। और साफ-साफ लिखा हुआ है कि आप लोग अभ्यर्थी को साथ में ना लाएं, यानी केवल पेरेंट्स जाएंगे क्लास सिक्स और क्लास 9th के बच्चे। उसके बाद आपको ईमेल नहीं भेजा जाएगा। तो यही आप लोगों के लिए जो हम लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने टाइम पर पहुँच जाइए। चलिए बात करते हैं ये किसका है, ये है क्लास 11th क्लास, अ, मैथ्स के लिए, बायो के लिए और आर्ट्स एंड कॉमर्स के लिए, और ये सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल के लिए। तो देखिए आप लोगों की कैटेगरी इधर लिखी हुई है, है ना, देखिए यहाँ पे कैटेगरी लिखी हुई है। और आपके अगर 11th क्लास में मैथ्स के बच्चे जो हैं इनकी 7 को होने जा रही है, बायो की 8 को और आर्ट्स एंड कॉमर्स की 9 को होने जा रही है। और बात याद रखिएगा कि कॉमर्स वाले और आर्ट्स वाले अगर आपका 84% से ऊपर है, लड़कियां ध्यान देंगी तो वो काउंसलिंग में ज़रूर जाइएगा। बायो वाले 94% से ऊपर। उसके बाद जनरल के लिए मैथ्स के कितना है, 95% से ऊपर। ये आप लोगों की निकाल दी गई है कट ऑफ लिस्ट। उसके बाद आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन क्या है कि आप लोगों की टाइमिंग कितनी है, 8 से 12। उसके बाद वेन्यू क्या है, वही गर्ल्स स्कूल कामाक्षा में। उसके बाद फ़ी आपका कितना लगेगा, 4500। और अगर आप कंप्यूटर साइंस एक्स्ट्रा में लेना चाहती हैं तो 3000 रख लीजिएगा, है ना। उसके बाद आप लोगों की भी वही 11th की जो, अ, आपने काउंसलिंग के टाइम पे तो आपको जाना पड़ेगा मेरिट के आधार पे। उसके बाद क्या है कि आप लोगों को अपना मार्कशीट लेकर जाना है, उसकी कॉपी और ओरिजिनल। उसके बाद एस सी टी के टाइम आपने जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म किया था वो लेकर जाइएगा, 10th के रिजल्ट और 3 फोटो रंगीन। उसके बाद कैरेक्टर सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, ओबीसी वाले, दिव्यांग, एससी एसटी वाले बच्चे अपना कैटेगरी का सर्टिफिकेट ले लेंगे। उसके बाद देखिए BHU एम्प्लॉय वाले क्या ले लेंगे, अपना एलटीसी ले लेंगे। उसके बाद अपना आधार कार्ड ले लीजिएगा, अपनी फ़ी टाइम पे जमा कर लीजिएगा। एक सप्ताह के बाद टीसी जमा करनी होती है। और उसी तरह आपकी क्या है, अगर सीट बचती है तो 10 तारीख को सेकंड लिस्ट जारी होगी, अगर नहीं बचती है तो कोई उम्मीद नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं किसका है।
ये देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बच्चे की। इलेवेंथ मैथ का सात तारीख को देखिए मैंने बता दिया कि काउंसलिंग का दिनांक है, ये समय है, ये स्थान है और ये फ़ी है। Eleventh math, biology, commerce, arts, उसके बाद इन लोगों का कितना लग रहा है, पाँच हज़ार। और अगर पेड सीट पे बुलाया जा रहा है, ठीक है, तो आप लोग बीस हज़ार एक्स्ट्रा रख लीजिएगा, ठीक है। इलेवेंथ क्लास वाले बच्चे, सिक्स क्लास वाले बच्चे तो पाँच हज़ार, ठीक है, सबका पाँच पाँच हज़ार है। उसके बाद टाइमिंग क्या है, इलेवेंथ मैथ की सात अक्टूबर, बायोलॉजी के आठ, आर्ट्स एंड कॉमर्स की नौ, इलेवेंथ की कितनी है, उसके बाद 9th की बारह, पेड सीट वालों इलेवेंथ की पंद्रह अक्टूबर एंड सिक्स क्लास की सत्रह अक्टूबर को है। टाइमिंग सबका कितना है, दस से दो बजे तक। और सबकी लड़कियों के लिए सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल होगा और लड़कों के लिए हिंदू बॉयज़ स्कूल होगा। बात समझ में आ गई। उसके बाद साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर प्रथम लिस्ट में बच्चे बचेंगे सीट, तभी आपकी क्या होगी, आगे की काउंसलिंग सेकेंड लिस्ट जारी होगा। और तीन हज़ार रुपये अगर कंप्यूटर साइंस आप लेना चाहते हैं तो अलग से पैसे रख लीजिएगा। ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है कि सिक्स 9th eleventh की आवश्यक सूचनाएं हैं। तो आप लोग क्या क्या मैंने बता दिया है कि क्या क्या आप लोगों को लेना है। रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए जो वो आवेदन था, उसके बाद अपनी न्यू फोटो ले लीजिएगा, चार कॉपी, चार से ज़्यादा भी रख लीजिएगा। उसके बाद मार्कशीट, उसकी मूल एवं छात्रप्रति यानी कि उसको क्या छायाप्रति यानी कि उसकी कॉपी भी रखनी है और उसकी जो ओरिजिनल है वो भी। उसके बाद टीसी रख लीजिएगा जो अभी मिली है तो ठीक है, अदरवाइज़ एक सप्ताह के अंदर आप लोगों को जमा करना है। जाति प्रमाण पत्र, पीसी वाले बच्चे चालीस परसेंट से ऊपर, वहाँ पे आप लोगों की मेडिकल बोर्ड बैठेगी तो आप लोग अपना बढ़िया से रख लीजिएगा। एलटीसी जो है ध्यान देंगे, एलटीसी ले जाना है BHU वार्ड वाले बच्चों को। उसके बाद आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, उसकी कॉपी और जन्मतिथि प्रमाण पत्र। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि लॉटरी के अकॉर्डिंग आपको एक एक नाम करके पुकारा जाएगा, तो आप लोग टाइम से आइएगा। ये हो गई आप लोगों की नोटिफिकेशन, अपना अपना आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। गाइस वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और अपनी काउंसलिंग जाके करवाइए। आगे कोई भी दिक्कत है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको क्या दिक्कत हो रही है, हम लोग सोल्यूशन देंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और गाइस अपना एडमिशन मत छोड़िएगा, चले जाइएगा सब लोग अपनी टाइम पे, अपनी वेन्यू पे और क्या है अपनी राइट डेट पे। ओके, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक सबको।